ऑल राइट, एक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होगा आज का। आज मेरे साथ दीपांजन है, जिन्होंने IISc बैंगलोर से अपना MTech कर रहे हैं एआई स्पेशलाइजेशन में। उनका क्वालकॉम में सिलेक्शन भी हो चुका है। उन्होंने दो बार GATE का पर अटेम्प्ट किया है, तो उसके बारे में थोड़ा बताओ। और एआई इलेक्ट्रिकल के बाद एआई में स्विच होना डिफ़िकल्ट है या फिर आसान है, वो भी थोड़ा बताओ।
तो मैंने GATE 2019 में GATE दिया था और वहाँ पे मेरी रैंक थी 393। फिर मैंने दोबारा अटेम्प्ट लिया तो 2020 में मेरी रैंक थी 121। तो उसके बाद मैंने IISc में एडमिशन लिया इन MTech AI। और इलेक्ट्रिकल से एआई जाना is tough, yes it's tough, but जो लोगों को एक मिसकंसेप्शन है कि AI is all about coding, तो वो चीज़ मैं क्लैरिफाई कर दूं कि एआई जो है वो 80% मैथ्स है और 20% कोडिंग है।
coding.
तो अगर किसी को कोडिंग नहीं आती तो वो एक डर रहता है ना कि हम एआई में कोप अप कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
तो वो चीज़ कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कोडिंग आप एक हफ्ते या एक महीने में सीख लोगे। दिक-, दिक्कत आती है थोड़ी मैथमेटिकल पार्ट में, वो भी अगर आप रिसर्च ओरिएंटेड हो तो, वरना AI is not that tough.
हम्म। हम्म।
और एआई मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई, अ, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स एनालॉग ये सब पढ़ा है तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में उसको डि-, ये चीज़ की डिफ़िकल्टी आती है, उसे ऐसा लगता है कि वो ये चीज़ कैसे करेगा।
हम्म। बस ये हमें बता दिया था कि हमारे ब्रांच का है, तो हमने उसे करने के लिए रेडी हो गए।
हाँ, बट अभी अगर मैं स्टार्टिंग का जो, अ, मैं, मतलब स्टार्टिंग में जो डर हो और अभी जो डर हो, वो डर में कहीं ना कहीं कम हो गया है। अभी अगर मैं पूछूं कि पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में उतना डर तुम्हें नहीं लगेगा, बट वैसे ही एआई एक नया डोमेन है, कोई अगर शिफ्ट करना चाहता है तो वो एक डर लगा रहता है ना कि ये कैसे मैं करूँगा। तो वो चीज़ मैं बता दूं कि धीरे धीरे कोप अप कर लेता है इंसान।
हम्म, हम्म, हम्म।
कोप अप करने का फेज़ डिफ़िकल्ट हो सकता है, बट कोप अप कर लेते हैं।
हम्म, और सबको ही वो डिफ़िकल्टी फेस होगी, सिर्फ तुम्हें नहीं हो रही है।
सबको ही कह-, यस, यस, सबको कोई डिफिकल्टी फेस होती है। ऐसा नहीं है कि जो सीएस बैकग्राउंड से गया वो एकदम तीस मार खान है, तो ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म, हम्म,
इट्स ऑल अबाउट कि आप कितना उस पर डेडिकेटेडली टाइम देते हो।
हम्म, और मैं MTech में मेरे ख्याल से अगर आप कोई भी स्पेशलाइजेशन लोगे, डिफ़िकल्टी तो फेस होनी ही थी।
यस, यस। और एक चीज़ मैं ब-, एक चीज़ ये भी तो देखो कि अगर मैं मान लो कि मैं कोर में जाता, सपोज मैं, अम, इलेक्ट्रिकल कोर में जाता, तो इतना अच्छा मतलब पै-, पैकेज ऐसा नहीं लगता ना।
हम्म,
आप एआई में जा रहे हो, आप आउट ऑफ डोमेन जाके चीज़ें कर रहे हो, तो वहाँ पे आप देखो कि आपको उसका रिवॉर्ड भी तो मिल रहा है।
हम्म, हम्म,
अगर आप सिर्फ जोन में रह रहे हो कि हाँ मुझे ये कंफर्ट जोन में मैं यहाँ पे करूँगा, तो वहाँ पे आपको रिवॉर्ड हो सकता है उतना अच्छा ना मिले जैसा आप कंफर्ट जोन से बाहर जाके कर रहे हो।
हम्म, यहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है, ज़्यादा रिक्वायरमेंट है कंपनी में, तो ज़्यादा प्लेसमेंट हो सकते हैं ML में।
यस, एकदम एकदम।
और सर, मैं आपकी सबसे पहले सेकंड अटेम्प्ट के बारे में डिस्कस करना चाहता हूँ, क्योंकि सेकंड अटेम्प्ट बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है, क्योंकि आपका 300 रैंक आया था और आपने मेरे से फेसबुक पे ही बात किया था कि आपका आईआईटी बॉम्बे की MTech आने के लिए कोशिश करनी है, पर बाद में आपने डायरेक्टली सेकंड अटेम्प्ट के बारे में सोचा। आपने कैसे प्रिपरेशन स्टार्ट की थी, आपने कोई क्लासेस लगाया था, तो उसका experience बताओ।
हाँ, सो जब मेरी 393 रैंक आई थी तो उसके बाद हुआ ये था कि आ, उस समय आ, जो मार्क्स थी वो बहुत ज़्यादा थी और उस टाइम में कुछ ना पीएसयू आ रही थी ना, तो क्या हुआ पीसी पीएसयू ना आने का इफेक्ट पड़ता है MTech पे, तो MTech क्लोज हो जा रहे थे। तो मेरे को एडिशनल राउंड में आ, सोचो कि 393 में एडिशनल राउंड में मेरे को आईआईटी कानपुर मिल रहा था, जो कि मेरा लास्ट प्रेफरेंस था, और तब तक मैंने मन बना लिया था कि मेरे को सेकंड अटेम्प्ट देना है।
सेकंड अटेम्प्ट
वो इसलिए नहीं था कि मुझे रैंक अच्छा करना है, just I wanted to enjoy GATE because college के साथ एक वो होता है कि हम वो उस टाइप का प्रिपरेशन नहीं कर पाते, मतलब एक हड़बड़ी में फटाफट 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 हो रहा है।
मैनेज नहीं,
तो मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए था कि एक मगर मुझे कोई प्रेशर ना हो और मैं फुल डेडिकेशन के साथ मैं प्रिपरेशन कर सकूं।
और फुल डेडिकेटली
तो फर्स्ट टाइम जो था मेरा फ्रेशर का experience था, सेकंड टाइम जो था मेरा ड्रॉपर का experience था। तो सेकंड टाइम हुआ ये कि मैं सोचा अब मैं कहाँ से प्रिपरेशन करूँ, तो मैं पुरानी कोचिंग में तो जा नहीं सकता। तो अब प्रॉब्लम यह है कि वहाँ पे लोग जानते हैं और वहाँ पे मेरे को मटेरियल पता है, बट एक माहौल चाहिए ना। तो मैं सोचा कि कहाँ जाएँ, तो मैं सोचा दिल्ली जाए या यहाँ आए, तो एस अकेडमी आए।
एस अकेडमी।
तो एस अकेडमी आने में मुझे लगा कि आ, पढ़ाएंगे तो वही चीज़, ऐसा कोई तीस मार खान तो वहाँ नहीं पढ़ा देंगे ना।
हाँ हम्म।
तो मुझे ऐसा फील हुआ कि यहाँ की फ़ीस वहाँ से बहुत कम है, ये बहुत बड़ा बेनिफिट है।
हाँ।
और सेकंड ये कि वहाँ पे मेरे आधे कॉलेज के बच्चे गए हुए हैं, तो मुझे ऐसा फील हुआ कि यहाँ पे भी आए हुए थे, तो मुझे यहाँ फील हुआ यहाँ पे डिस्काउंट मिल रहा है फर्स्ट, सेकंड फीस कम है, और दूसरा भीड़ भाड़ से मतलब कि वहाँ पे पॉल्यूशन ज़्यादा ना, दिल्ली पॉल्यूशन ज़्यादा है, तो यहाँ पे वेदर सही है, तो मैं सोचा कि यहाँ आएंगे।
हाँ।
तो प्लान ऐसे बना। अब मैं घर में कैसे बताऊँ, घर वाले तो बहुत दिन से बोल रहे कि कोचिंग ज्वाइन कर ले, कोचिंग ज्वाइन कर ले। मैं बोल रहा हूँ नहीं करूँगा नहीं करूँगा। फिर तीसरे दिन मैं बोला कि ज्वाइन करता हूँ।
करूँगा।
तो फिर मतलब मैं आज सोचा, परसों यहाँ पे, तो यहाँ पे आके मैंने यहाँ पे एडमिशन लिया। मेन रीज़न मेरा ये था कि अगर कुछ सब्जेक्ट वीक पड़ गए हों तो उसे मैं पढ़ लूँ, और सेकेंडली मैं यहाँ पे आ, माहौल, तो यहाँ पे मेरे को एक चीज़ जो बहुत अच्छी लगी जो वहाँ पे दिल्ली में नहीं है, वो ये चीज़ कि यहाँ पे लाइब्रेरी है कोचिंग के अंदर एबिट्स में, तो यहाँ पे बैठ के हम आप पढ़ सकते हो।
हम्म हम्म। हम्म।
यहाँ पे लोग रहते तो एक माहौल, एक इन्वायरमेंट क्रिएटेड है कि आप यहाँ पे पढ़ पाओगे।
उस जम उस टाइम पे तो मेरे ख्याल से बहुत भीड़ भी होती थी।
वहाँ पे उस टाइम में बहुत भीड़ रहती थी। अभी के टाइम में लॉकडाउन के चलते आदमी मैं बोल रहा हूँ कि आज के टाइम में लोग इसलिए frustrated नहीं है कि उनसे हो नहीं रहा है। आज के टाइम में लोग इसलिए frustrated है क्योंकि लॉकडाउन है। लॉकडाउन आप हटा दो, सब चीज़ चालू कर दो ना, उस टाइम में लोगों से बहुत चीज़ें नहीं हो रही थी, बट इतना फ्रस्ट्रेशन नहीं था।
नहीं था।
उस समय लोगों को देखता था वहाँ, उनको भी मतलब जैसे अगर मैं टेस्ट सीरीज दे रहा हूँ तो लोग भी टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, यहाँ पे लोग बैठ के पढ़ रहे हैं दिन दिन भर, मैं भी पढ़ूंगा, वो एक एनर्जी आ रही है अंदर से।
मैं भी पढ़ूंगा।
आप अगर नहीं भी पढ़ना चाहते हो तो वो एक एनर्जी आ रही है, तो वो चीज़ बहुत मिसिंग है। अगर आप घर में बैठ के पढ़ रहे हो तो ये चीज़ बहुत मिसिंग रहती है।
हम्म, मैंने अभी देखा है कुछ लोग यहाँ पे डीप लर्न मतलब Recorded वीडियोस इसके खरीदे हुए हैं, फिर भी यहाँ पे आए हैं और यहाँ पे आके देख रहे हैं, जो नीचे लाइब्रेरीज हैं दो तीन, वहाँ पे आके देखते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ। अरे अभी जैसे मैं अभी जस्ट नीचे गया था तो वहाँ पे स्टडी हॉल में जैसे जाके मेरे को एकदम से नॉस्टैल्जिया आ गया कि मैं भी यही बैठ के ही पढ़ता था। तो वो चीज़ एकदम फीलिंग आ जाती है ना कि हाँ ऐसे ही पढ़ते थे, तो वो एक मोटिवेशन आने, आने लगता है कि ऐसे केबिन बना हुआ है तो वहाँ पे बैठ के आप पढ़ रहे हो, लोग भी आपके बाजू में पढ़ रहे हैं, मतलब वीडियो देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं। सुबह आते हैं, शाम रात को जाते थे। मैं जब जाता था तो ग्यारह बजे तक हम लोग पढ़ते थे क्योंकि ग्यारह बजे बंद हो जाता है।
हम्म हम्म
तो वो जो मतलब मोटिवेशन है सुबह उठ के आने का, लोग आ रहे हैं, तो वो चीज़ आप घर में कितने दिन कर लोगे? सेल्फ मोटिवेशन मेरे को लगता है कि रेयर, बहुत ही रेयरेस्ट लोग के पास होता है सेल्फ मोटिवेशन। मेरे पास तो नहीं है सेल्फ मोटिवेशन, तो मुझे लोगों से मोटिवेशन लेना पड़ता है। तो ये मेरी मेरी केस है कि, और मैं जैसे क्लास अटेंड करता था तो मैं क्लास में बैठे रहता था, अगर भले ही मैं लेक्चर नहीं सुन रहा हूँ फिर भी मैं बैठे रहता था, क्योंकि वो एक मज़ा जो है क्लास में बैठ के मतलब फील लेने का, वो चीज़ बहुत एकदम एकदम।
हम्म। और कुछ ना कुछ तो नया सीखोगे ही।
मैं यहाँ पे आके बहुत सारी चीज़ें मैं नया सीखा हूँ, जो मुझे ऐसा लगता है कि मैं यहाँ पे जो क्लास किया हूँ उसमें जैसे एनालॉग के बहुत सारे शॉर्ट ट्रिक्स, वो चीज़ मेरे को लगता है बहुत बेनिफिशियल था। फिर आ, मैंने नेटवर्क सिग्नल कुछ कुछ सब्जेक्ट किए हैं, सारे सब्जेक्ट नहीं किए क्योंकि क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि जिसमें मेरे को कॉन्फिडेंस है, अगर आप दो अलग अलग सोर्सेज से पढ़ते हो,
हाँ। वापस से पढ़ना भी एक तरह से टाइम वेस्ट ही है जो आता है पहले से।
अगर सोचो कि अगर कोई ए पढ़ाया है फिर बी पढ़ाया है, सेम टॉपिक सेम सब्जेक्ट, तो ये कुछ अलग तरीके से पढ़ाएगा, ये कुछ अलग तरीके से पढ़ाएगा। अब दोनों में क्या होगा कि हम किसको फॉलो करें, कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा ना, क्वेश्चन सॉल्व करने जाएंगे इसको फॉलो करें इसको फॉलो करें, तो वो चीज़ मेरे को लगता है कि उतनी ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है, टाइम वेस्ट भी है, क्योंकि अगर मैं इसको पढ़ रहा हूँ तो फिर मेरे को कंफ्यूजन होगा, ये तो इसने तो ऐसे पढ़ाया था, तो ये चीज़ के लिए मैं सारे क्लासेस नहीं कर रहा था, मैं वही वही क्लासेस कर रहा था जिसमें मेरे को मेरे को मतलब प्रॉब्लम है या कॉन्फिडेंस की कमी है।
हम्म हम्म टाइम वेस्ट भी है। हम्म हम्म जिसमें प्रॉब्लम है। हम्म और मेरे हिसाब से इलेक्ट्रिकल का सिलेबस इतना बड़ा है, एक साल भी कम है एक्चुअल में प्रिपेयर करने के लिए।
इलेक्ट्रिकल का एकदम एकदम।
उसमें अगर तुम दो, अगर हो सकता है कि दोनों बेस्ट हो, दुनिया के सबसे बेस्ट टीचर हो, फिर भी तुम्हें एक ही फॉलो करना पड़ेगा।
जैसे जो सीएस वाले हैं तो सीएस वालों के साथ मैं यूजुअली यही सुनता हूँ कि तीन महीने चार महीने is more than enough.
क्योंकि उनके सब्जेक्ट बहुत कम रहते हैं। हम लोग के साथ हम लोग के साथ मेजर प्रॉब्लम ये रहती है कि हम चीज़ें भुला जाते हैं फर्स्ट, क्योंकि अगर आप नेटवर्क से चालू करो, आप एनालॉग तक मशीन तक पहुंचो, आप नेटवर्क भुला जाओगे।
मशीन
तो वो चीज़ बहुत मुश्किल है ना, क्योंकि हर एक टॉपिक ऐसा लल्लू सब्जेक्ट है नहीं कि हाँ ये ये बहुत आसान सब्जेक्ट है मैं यही कर लूँगा।
हम्म। मशीन कितने आवर्स का होता है?
मशीन यहाँ पे मैंने मतलब
140 150 मेरे ख्याल से।
अभी मैं आवर्स तो मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने मैं ऑफलाइन वाला बंदा हूँ।
हाँ।
तो जैसे यहाँ पे मैं जो जानता हूँ कि मशीन में ट्रांसफार्मर, डीसी, सिंक्रोनस, इंडक्शन और एक एक subject is equivalent to one subject. ये बस इलेक्ट्रिकल मशीन के अंडर में है, इसका मतलब ये नहीं कि वो एक सब्जेक्ट है, ये एक चार सब्जेक्ट के इक्विवेलेंट है।
ये एक सब्जेक्ट है
तो ये हर एक सब्जेक्ट की यही दास्तान है।
इलेक्ट्रिकल में, स्पेशली कोर में।
इलेक्ट्रिकल में यस, कोर में यस, कोर कोर चार जो कोर है, चार कोर को तो आप बांट दो ऐसे, वो सब पार्ट एक एक सब्जेक्ट बन जाए।
तुम अगर अगर किसी को सजेशन देना हो, अगर किसी को VLSI में जाना है या फिर किसी को अगर ML में जाना है, MTech करना उसका फिक्स है, तो तुम उसे इलेक्ट्रिकल में GATE देना प्रीफर करोगे या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में?
हम्म
क्योंकि देखो मेरे हिसाब से ना, अगर किसी को एक साल में क्रैक करना है, अगर जीरो से ही प्रिपेयर कर रहा है, अगर तुम्हारा नॉलेज है ही नहीं किसी सब्जेक्ट में, तो बेटर गो फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स। क्योंकि मेरे हिसाब से मशीन्स मैंने देखा, मैं उसे फिट करने की कोशिश कर रहा था, टाइम टेबल बनाने की कोशिश कर रहा था, 150 घंटा।
हम्म हम्म हम्म
और जो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स सेवेंटी आवर्स का होता है, बोलते हैं कि वो पढ़ भी लोगे तो भी बनेगा कि नहीं, उसका गारंटी नहीं है।
यस यस
डिफिकल्ट है इलेक्ट्रिकल में बहुत।
सी मैं ये बहुत लोगों से पूछा, मतलब मैं भी डिलेमा में था कि मैं जब सेकंड टाइम Drop लिया तो मैं किस पे दूँ।
तुम्हारा केस अलग है पर।
नहीं नहीं, मतलब मैं वो नहीं बोल रहा था, मैं बोल रहा हूँ कि जो अगर मान लो कि कोई प्रिपेयर करना चाह रहा है, सपोज अगर कोई मतलब स्टार्टिंग से प्रिपेयर करना चाह रहा है कि मैं फर्स्ट टाइम जो GATE दूँ वो किस पे दूँ, तो उसके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
हम्म।
अगर कोई इलेक्ट्रिकल लिख चुका है, एक बार लिख चुका है, सी EC is not easy, नहीं मतलब नॉट इजी मतलब एकदम ही ईजी नहीं है, क्योंकि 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 EC में कम्युनिकेशन सिस्टम एनालॉग डिजिटल बहुत टफ है, EMT बहुत टफ है, ये मतलब कि इतने टफ है कि हमारे जो सब्जेक्ट्स हैं उन सारे सब्जेक्ट आप मिना मिला लो, उस पर सबसे ज़्यादा जो टफ जो सब्जेक्ट है वो कम्युनिकेशन है।
हाँ। हाँ, नॉट इजी. हम्म। हम्म हम्म। हाँ, क्योंकि नहीं बनता है,
मतलब ईसी वाले जो आ, मैं सुना हूँ जो ईसी वाले जो रैंकर्स हैं वो भी मतलब उनको भी डर लगता है, आप कम्युनिकेशन नहीं बनाते तो आप कम्युनिकेशन नहीं बना पाओगे, आप EMT नहीं बना पाओगे, तो दो मेजर सब्जेक्ट आप अगर छोड़ दोगे आपका कॉन्फिडेंस लेवल यूजुअली डाउन हो जाएगा।
क्वेश्चन नहीं बनाते वो सारे नहीं बनाते। पर प्रॉब्लम क्या है कि इलेक्ट्रिकल में लोग सिलेबस कंप्लीट ही नहीं कर पाते।
यस,
एटलीस्ट यहाँ पे सिलेबस कंप्लीट हो पाएगा अपने तरफ से।
बट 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 जैसे जैसे अगर अगर आप हाँ अगर किसी का MTech में ही का जाना है, अगर हाँ MTech में जाना है और VLSI डोमेन में ही जाना है या VLSI या AI सपोज, हाँ then EC लिख सकते हैं, बट मेरे को ये प्रेफर इसलिए, मतलब अगर कोई इलेक्ट्रिकल लिख दिया है दोबारा ईसी लिखना उसके लिए नहीं, बट हाँ अगर कोई जीरो से कर रहा है तो ही कैन डू इट.
हाँ, वो वही मैं बोल रहा हूँ, वही केस। हाँ हाँ, AI में। नहीं तू उसके लिए नहीं मैं बोल रहा हूँ, उसके लिए ज़ीरो से प्रिपरेशन।
अगर ईसी कर रहा है, ये जरूरी थोड़ी है यार, आप इलेक्ट्रिकल से पढ़ रहे हो तो ईसी नहीं लिख सकते, ऐसा ऐसे किसने कहा?
हाँ हाँ। हम्म क्योंकि रैंकर तो अभी दो दो, क्योंकि लास्ट ईयर ही दो पेपर अलाउ किया है मैंने देखा है, इलेक्ट्रिकल का इलेक्ट्रॉनिक्स में टॉप कर रहा है, इलेक्ट्रॉनिक्स का इंस्ट्रूमेंट, कोई भी किसी में भी टॉप कर रहा है।
यस यस, बट आईएन में टॉप करने का बस फ़ायदा आपको MTech में हो सकता है, और MTech जैसे आप एआई में नहीं कर सकते क्योंकि एआई में आपका E double E E C C S C ये तीन डोमेन है, तो आप आईएन में रैंक लाके आप नहीं कर सकते ये चीज़।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ। और आयन का रैंक वैसे भी इतना ज़्यादा हेल्पफुल नहीं है क्योंकि उसका GATE स्कोर भी बहुत कम रहता है।
हाँ हाँ यस।
तुम कुछ लास्ट में सजेशन देना चाहते हो जो अभी GATE exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जो डीमोटिवेट हो जाते हैं अपने सेकंड अटेम्प्ट में, तुमने अपना कैसा विल बनाया था कि मैं तीन थ्री नाइन्टी थ्री रैंक लाया हूँ, अगले बार मैं कैसे फाड़ूंगा, ऐसे दिमाग में कुछ तो बनाया होगा ना?
यस सी, मैं ड्रॉपर की फीलिंग एकदम समझ सकता हूँ क्योंकि मैंने Drop लिया है तो, और मैं ड्रॉपर से इतना ज़्यादा इंटरेक्ट कर चुका हूँ। ड्रॉपर और फ्रेशर की फीलिंग टोटली डिफरेंट होती है। उन्हें जो फ्रेशर को लगता है, जब मैं फ्रेश ही था तब मुझे लगता था ड्रॉपर के पास तो एक एडवांटेज है, वो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो उन्हें तो बहुत ज़्यादा नॉलेज होगा, बट ड्रॉपर वाइज आपको मेंटलिटी मेंटली बहुत स्ट्रांग होना पड़ता है, क्योंकि आप अगर आपका GATE नहीं निकला सपोज, तो आप क्या करोगे? ये दिमाग में थॉट आता है ना कि अगर आपका जैसे इस बार अगर नहीं हुआ, कैसे क्या करूँगा मैं, फिर से Drop लेना पड़ेगा, घर वाले प्रेशर कर रहे हैं। अब मेजर प्रॉब्लम है घर वाले का प्रेशर आप हटा दो तो कहीं ना कहीं 80% प्रेशर कम हो जाता है। घर वालों का एक सोच के हम प्रेशर लेते हैं ना कि घर वाले क्या सोचेंगे, क्या करेंगे, घर को मैं कैसे संभालूंगा।
हम्म। या फिर घर को मैं कैसे संभालूंगा अगर नहीं हो पाया तो,
तो मुझे ऐसा फील होता है जैसे मैं जब दोबारा GATE लिखा था तो मेरे ऊपर लो ड्रॉपर से ज़्यादा प्रेशर था, क्योंकि सपोज मेरा 393 रैंक आया था, लोग मुझे जानते थे, और यहाँ पे जैसे मैं आया था तो लोग चाह रहे थे कि इसका और गंदा आ जाए। हमेशा लोग अच्छा नहीं चाहेंगे,
स्पेशली तुम्हारे कॉम्पिटिटर्स क्यों चाहेंगे?
एकदम नहीं चाहेंगे कि इसका और गंदा आ जाए। तो वो एक प्रेशर है, अगर दोबारा गंदा आ जाए तो मुझे उससे तो मिल जाता, नो डाउट मुझे उससे MTech मिल जाएगा, बट दिमाग में वो नहीं चलेगा ना। अगर आपका अभी क्वालिफाई हो गया है तो आप ये नहीं सोचोगे ना कि हम मेरा दोबारा क्वालिफाई हो जाए हो जाएगा, आप तो आगे का ही देखोगे। तो अगर वन ट्वेंटी वन में मेरा आया तो उसके पहले जैसे मैं पेपर बैठा लिखने, तो उस समय मेरी फीलिंग ये थी कि 2020 का पेपर सबसे ज़्यादा टफेस्ट पेपर था, तो मुझे ऐसा लगा कि यार दोबारा Drop लेना पड़ेगा।
रैंक
उस मतलब सोच रहे एग्जाम पेपर के टाइम जैसे मैं पेपर देखा तो मैं एग्जाम हॉल तो पहले पहुंच गया था, तो पेपर देखते साथ मेरे मेरी ये फीलिंग थी कि पेपर जैसे ही मैं देखा, मैं देख रहा हूँ सा, सारा रेड दिख रहा है मुझे, वहाँ पे मुझे रेड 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 पूरा दिखे जा रहा है, मैं स्किप कर जा रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन बन नहीं रहा था।
पेपर के टाइम, पेपर के टाइम, हाँ।
तो अब दिमाग में मेरा ये चला कि यार दोबारा Drop लेना पड़ेगा, क्योंकि मैं घर घर में लड़ झगड़ के Drop लिया हूँ, ऐसा मेरे को स्मूथली Drop लेने नहीं, नहीं मिला है, क्योंकि घर वाले ऑब्वियसली बहुत अपोज करते हैं कि मेरे को बोल रहे थे कहीं ज्वाइन कर ले, फिर वहाँ से लिख ले।
हाँ।
और मेरे मन में था कि मैं फुल डेडिकेटेडली प्रिपेयर कर, प्रिपेयर करूँगा।
डेडिकेट डेडिकेट डेडिकेशन के साथ।
तो मेरे दिमाग में था यार दोबारा फिर से गे, GATE ख़राब हो गया मेरा। तो अब यहाँ पे सोच रहे एग्ज़ाम चल रहा है और मेरा मेरा जो ये था, मतलब मेरा जो आ, सेंटर था, तो मुझे आ, एक ए, मैं ऐसी जगह पे बैठा हुआ था, वो एक लकड़ी का पट्टा था, तो वो ना हिल रहा था, मतलब समझ रहे हो कुछ सही नहीं चल रहा है।
और भी। <laughs>
ऐसा नहीं कि आपका दिमाग मेंटलिटी वाइज और वहाँ पे एग्ज़ाम हॉल वाइज सही चल नहीं रहा है कुछ। तो अब मैं क्या करूँ? तो अब मैं सोचा कि इस मेंटलिटी के साथ तो आप एग्ज़ाम नहीं लिख पाऊंगा, मेरे को समझ में आ गया था। तो मैं क्या किया, मैं बोला कि वॉशरूम होके आते हैं। तो जब मैं वॉशरूम जा रहा था ना, तो क्या था कि ऐसे मतलब इस लाइन से जा रहा था, तो इधर कंप्यूटर था, इधर कंप्यूटर था, तो मैं ऐसे जा रहा था, तो मैं देख रहा हूँ कि सभी का रेड है, सिर्फ मेरा नहीं।
हाँ। हम्म।
तो मुझे तब समझ में आया कि पेपर सब बहुत डिफिकल्ट है।
डिफ़िकल्ट है। और मैंने और एक टॉपर से सुना है, वो भी एक पेपर एग्जाम हॉल में ऐसे ही फील कर रहा था, उसने ज़रा नज़र घुमाई, उसे पता चल गया कि सबके चेहरे देखकर कि पेपर डिफिकल्ट है। तो ये भी एक क्रॉस चेक करने का तरीका हो सकता है।
तो जब मैं वो देखा तो फिर मेरे को समझ में आया कि हाँ, मुझे थोड़ी सी राहत आई। फिर मैं वॉशरूम गया, मुंह धोया, पाँच मिनट लिया, वो पाँच मिनट से क्वेश्चन नहीं बनेगा, आप पाँच मिनट वेस्ट कर दो।
लास्ट के कितने मिनट वेस्ट हो जाते हैं।
यस यस तो पाँच मिनट में लिया, मुंह धोया, फिर मैं सोचा कि Drop लेना पड़े बाद में देखेंगे, एग्जाम के बाद में भी वो सोच सकता हूँ मैं, Drop लेना पड़ेगा तो बाद में देख लूँगा मैं वो चीज़, अभी क्वेश्चन है सामने, इसको डील करते हैं। तो मैं बोला कि जितना बने क्वेश्चन, वो चाहे दो क्वेश्चन ही क्यों ना हो, उसको ख़त्म करते पहले।
हम्म हम्म।
तो वो क्वेश्चन बनाने के बाद फिर मैं सोचूंगा कि क्या करना है।
हम्म हम्म,
तो मैं फिर फुल ऑन आगे बढ़ा, मैं बोला कि अभी एग्ज़ाम ओवर होने तक के दिमाग में ये नहीं सोचूंगा कि Drop लेना नहीं लेना है, मेरा एग्ज़ाम बेकार हो गया, ये जितने क्वेश्चन है उतने क्वेश्चन बनाएंगे।
हाँ। हम्म हम्म,
तो मैं यही बोलूँगा कि आप जितना पढ़े हो, सेकंड टाइम में भी मैं ऐसा नहीं था कि मैं सोचा था कि दो तीन बार रिवीजन कर लूँगा, पाँच छः बार रिवीजन कर लूँगा, मेरा एक ही बार रिवीजन मुश्किल से हो पाया था, वो भी नहीं हुआ था।
उस पर कॉन्फिडेंस।
तो समझ रहे हो कि आप Drop लेने के बाद जब आपका रैंक आ चुका है, दोबारा आप रिवीजन नहीं कर पा रहे हो, तो फिर भी मैं ये सोचता हूँ कि आपसे जितना क्वेश्चन बने, चाहे वो दस क्वेश्चन ही क्यों ना हो, आप सही से बनाओ वो चीज़। आप जितना पढ़े हो, मतलब मैं अगर साठ परसेंट पढ़ा हूँ तो आप साठ परसेंट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन बनाओ, आप ज़्यादा अटेम्प्ट करने की कोशिश मत करो।
हम्म। हम्म
आप अगर जितना, अगर आप ये सोच लिए मुझे जितना आता है मैं उतना क्वेश्चन बनाऊंगा, तो आपका रैंक फिक्स है।
हम्म।
ये चीज़ मैं देख चुका, नेगेटिव भी नहीं होगा।
नेगेटिव भी नहीं होगा।
आपको जितना आता है आप उतना बनाओ, और आप ये सोच के मत जाओ कि इतना रैंक लाना है, उतना रैंक लाना है, इतना करना है।
इतने मार्क्स लाने उतने मार्क्स लाने, कुछ नहीं।
यस, कुछ नहीं,
डिफिकल्टी डिसाइड करेगी कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे।
कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं कुछ नहीं देखना है, वो भी नहीं देखना है। मैं ये बोल रहा हूँ कि आपसे जितना बनता है आप उतना बनाओ।
वही मैं बोल रहा हूँ, डिफिकल्टी के हिसाब से क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गए। तुम्हें नहीं सोच के आना कि इतने क्वेश्चन मैं बनाऊंगा।
यस, कि इतने ये बाकी लोग तो इतना बना देंगे, बाकी लोग उतना बना देंगे, वो सब नहीं देखना है आपको।
हाँ नहीं।
आपसे जितना बनेगा, आप बाकी लोगों को देखोगे बाकी लोगों का रैंक आएगा, आप खुद को देखोगे आपका खुद का रैंक आएगा।
हम्म
तो मेरा ये कहना है कि आपसे जितना क्वेश्चन बन रहा है आप उतना क्वेश्चन बनाओ, जितना नहीं बनेगा बाद में देख लेंगे।
और ज़्यादा सोचो मत।
अगर और आप ये सोच के चलो कि दोबारा अगर ड्रॉप लेना पड़ जाए, सपोज मेरा ये एक और काम करने का मेरा एक स्ट्रेटेजी है कि आपको अगर दोबारा ड्रॉप लेना पड़ जाए तो इसमें क्या हर्ज है। अगर मान ले, अगर मान लो कि सपोज कि अगर मुझे, मैं जॉब कर रहा हूँ, मुझे अगर निकाल दिया तो क्या हो जाएगा, दुनिया ख़त्म हो जाएगी।
हाँ वैसे
अगर आपको दोबारा ड्रॉप लेना पड़ जाए तो क्या दुनिया ख़त्म हो जाएगी? नहीं ना। मैंने भी 393 लाया था, व-, मेरा अकॉर्डिंगली रैंक नहीं आया था, मैं तो हन-, टॉप 50 सोच के चल रहा था और मेरा उतना आ भी रहा था, बट नहीं आया।
हम्म ये मैं ये हम्म
दोबारा मेरा टॉप 100 में नहीं आया, दुनिया ख़त्म थोड़ी हो गई मेरी। तो मैं यही बोल रहा हूँ कि आपकी दुनिया ख़त्म नहीं हो जाएगी यार। मेरा एक फ्रेंड है, वो थर्ड टाइम भी GATE लिखा, उसका फर्स्ट टाइम में 250, अ, रैंक सॉरी 230 रैंक आया, सेकंड टाइम में उसका, अ, 170 रैंक आया, थर्ड टाइम फिर लिखा। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि सोचो उसके लिए ज़्यादा मुश्किल है आपसे, क्योंकि उसने पढ़ा हुआ है, उसको फ्रस्ट्रेशन ज़्यादा हो रहा है, वही वही चीज़।
वापस वापस पढ़ने में।
यस, क्योंकि और उसका नंबर भी आ रहे हैं और एग्जाम में उतना कन्वर्ट नहीं कर पा रहा है।
कर नहीं कर नहीं कर पा रहा है।
तो मैं यही बोल रहा हूँ कि अगर दोबारा आपको ड्रॉप लेना पड़ जाए तो उसमें हर्ज क्या है।
और
अगर हमारे मेरे घर में एक, मैं जो मुझे ऐसा लगता है कि हर घर में ये चीज़ बोला जाता है कि आपका एक साल वेस्ट हो जाएगा, आपका दो साल वेस्ट हो जाएगा, आपका तीन साल वेस्ट हो जाएगा।
हाँ हाँ
मेरे घर में ये बोले थे कि तेरा एक साल वेस्ट हो जाएगा। मेरा ये कहना है, मैं ये पॉइंट रखता हूँ कि अगर आपका दो साल वेस्ट हो गया तो आप बाकी आगे की ज़िंदगी दो साल आपकी ख़राब थोड़ी जाएगी। अगर आप तीन साल वेस्ट कर दो और वहाँ से आपका एक नया दौर चालू हो जाए तो आप वो बेटर है कि आप एक साल आप बचा के पूरा ज़िंदगी आप अलग डायरेक्शन में लेके जाओ।
जर्नी बचा के पूरा जिंदगी।
तो सच में पूरा टेंजेंट आपका अलग हो गया है।
हम्म
तो मैं ये कहना था आपको जो चाहिए आप उसके लिए फाइट करो, एंड तक के फाइट करो यार।
हम्म
घर वालों का ताना ही तो सुनना है, सुन लो, उतना च-, उतना सुनना ही पड़ेगा आपको।
हम्म
वही चीज़ आ-, ये- वही चीज़ कुछ अगर आप दाव पे नहीं लगाओगे तो आपको कैसे वो चीज़ मिलेगी।
हम्म तो मेरा भी यही कहना है, मैं लोगों को बताते रहता हूँ, तुम जो ऐसा बना के बैठो कि मुझे फटाक से सक्सेस चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि तुम्हें मिलेगा।
यस।
लोगों का एक साल का एक्चुअली लोगों को ताना का भी एक अलग प्रॉब्लम है, पर साथ ही साथ लोगों का मेंटेलिटी भी है कि मुझे एक ही बार में चाहिए, एक साल में कैसे अंडर हंड्रेड रैंक निकाल सकता हूँ सर बता दो।
हम्म, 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 हम्म।
अभी भी लोग मुझे मैसेज करते हैं जबकि एक ही महीना बाकी है।
तो वैसे ही बता देते हैं सबको कि जो मैकडोनल्ड्स तुम खाते हो उसके फाउंडर ने वो कंपनी कब स्टार्ट की थी, उनके फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में।
Yes
KFC कब स्टार्ट हुआ था उनके लेट। तो जो ये एक्चुअल में जो वीडियोस बने ना, मिलीनियर कैसे बनते हैं ट्वेंटीज़ में, उसको ऐसे लोगों को सबको स्टार्टिंग में ही मिलीनियर होना है अपने ट्वेंटीज़ में, पर हर कोई बनता नहीं है।
yes yes.
मैच्योरिटी की जर्नी यही होती है। मेन ध्यान कहाँ पे देना है कि आप आपके फेवरेट चीज़ के पास जा रहे हो कि नहीं, उससे अगर डिफरेंट पाथ चुनोगे एक, एक साल बचा के, कोई फ़ायदा नहीं होगा, लाइफ टाइम आप अपना रिग्रेट अपने पास रखोगे। तो दीपांजन, थैंक यू हमारे इस वीडियो में आने के लिए। और आप में से भी अगर कोई एस एकेडमी ज्वाइन करना चाहता है, मैंने भी एस एकेडमी से कोचिंग करी थी, आप कोई भी ब्रांच के हो सकते हो। एस एकेडमी के Recorded वीडियोस मैं प्रीफर करता हूँ सबसे ऊपर, और लाइव Recorded, लाइव के ऊपर भी, ऑफलाइन के ऊपर भी। अगर आप Recorded वीडियोस बाय करना चाहते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप मेरे गारंटी पे बाय कर सकते हो, आपको कोई रिग्रेट नहीं होगा। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे इस वीडियो के साथ। Till then bye.